हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे sweet nutty dry fruit modak, वो भी बगैर चीनी और मावा के। ganesh chaturthi के मौके पर modak बनाना तो बनता ही है, तो क्यों ना हम ऐसा बन, अ, modak बनाएं जो खाने में टेस्टी के साथ-साथ हेल्दी भी हो और इसे हमारा इम्यूनिटी भी स्ट्रांग हो और साथ में बनाने में भी बहुत ही आसान हो। तो आज हम बनाएंगे खजूर और ड्राई फ्रूट से बना हुआ ये हेल्दी और टेस्टी सा modak. इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 20 खजूर और ये सीड्स के साथ है, इसे हमें सीड्स को बाहर निकालना है। और साथ में मैंने लिया है 8 अंजीर के पीसेस। अगर आपके पास है तो आप डालिए, नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। और जो खजूर हमने लिया है उसमें सीड्स है, तो सारे सीड्स को हम बाहर निकाल लेते हैं। मैंने सभी खजूर के बीज को साइड कर लिया है और एक मिक्सी का जार हम लेंगे जिसमें सारे खजूर को हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और साथ में जो हमने अंजीर लिया है आ, उसे मैं थोड़ा सा कट कर ले रही हूँ ताकि ये ग्राइंड करने में आसानी हो, क्योंकि थोड़ा सा अंजीर जो होता है वो थोड़ा सा हार्ड होता है, तो ग्राइंड होने में थोड़ा सा परेशानी होता है। तो इसे मैं रोक रोक के बीच बीच में चलाते हुए इसे अच्छे से मैंने ग्राइंड कर लिया है और इसमें मैंने एक बूंद भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। आपको लगता है कि बहुत हार्ड है, अगर नहीं आपकी पिस रही है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी एक आध छोटा चम्मच डाल सकते हैं, ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो ये गीली गीली सी हो जाएगी, बाइंड अच्छे से नहीं होगी। और उसे मैं निकाल कर रख दे रही हूँ एक बाउल में। और इधर गैस पर मैंने एक पैन रखा है, पैन में मैंने 50 ग्राम यहाँ पर जो बड़े वाले बादाम है ना उसे मैं डाल रही हूँ और इसे हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। और थोड़ा सा एक मिनट भुनने के बाद मैं यहाँ पर काजू भी डाल दे रही हूँ। बादाम को थोड़ा सा भुनने में हल्का सा टाइम लगता है, इसलिए मैंने बादाम को पहले डाला है। और 1 से 2 मिनट और हम काजू और बादाम को थोड़ा सा चला लेंगे तो ये अच्छे से भुन जाएगी। तो ये देखिए हल्का हल्का काजू के ऊपर स्पॉट आ गई है, ये अच्छे से भुन गई है। तो मैंने जिसमें खजूर को ग्राइंड किया था उसी मिक्सी के जार में मैं डाल दे रही हूँ काजू और बादाम को। काजू बादाम को मैंने हल्का सा ठंडा कर लिया था, अगर आप गर्म में करेंगे तो ये ठीक से नहीं पीसेगी। तो मैंने ये हल्का सा ठंडा कर लिया और उसे भी ग्राइंड कर लेंगे। और इसे हमें बहुत ज़्यादा बारीक पाउडर नहीं चाहिए, इसको कोर्सली हमें ग्राइंड करना है, इसका हमें दरदरा सा पाउडर चाहिए। और यहाँ पर मेरे पास थोड़ा सा पिस्ता पीसा हुआ है, तो मैंने यहाँ पर 2 बड़े चम्मच मैंने पिस्ता का पाउडर डाला है।
और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं खजूर के साथ और अंजीर के साथ, ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। सारा जो हमने इसमें बादाम, काजू और पिस्ता डाला है वो साथ में अच्छे से मिक्स हो सके। इसे थोड़ा सा पेशेंस के साथ आपको बाइंड करना पड़ेगा। और ये देखिए, ये बहुत अच्छे से बाइंड होकर डो फॉर्म में आ गई है। तो अब हम इसमें modak बना लेते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास modak वाला मोल्ड है, तो उसे मैं थोड़ा सा घी से ग्रीस कर ले रही हूँ और इसमें थोड़ा सा मिक्सचर दोनों साइड में मैं डाल रही हूँ और दोनों साइड में डालकर मैं इसे दोनों को जोड़ दे रही हूँ। तो ये बहुत ही बढ़िया सा हमारा modak बनकर तैयार हो जाएगा। जो एक्स्ट्रा है उसे हमें निकाल लेना है। और ये देखिए हमारा modak बनकर तैयार है। इस तरह से कितना अच्छा इसका शेप आया है और देखने में भी ये कितना अच्छा लग रहा है। तो इसे मैं निकाल ले रही हूँ प्लेट में। दूसरा भी मैं बनाकर दिखा रही हूँ। दूसरे वाले modak को भी मैं इसी तरह से बनाकर तैयार कर लूँगी। मैं आपको आज दो तरह से बनाने बताऊंगी, एक मोल्ड के सहायता से और एक बिना मोल्ड के सहायता से। तो ये देखिए दूसरे वाला भी कितना अच्छा ये निकल कर आया है। और कलर देखिए कितना खूबसूरत है और नटी फ्लेवर भी बहुत अच्छा आया है। इससे मुंह में जाते ही ना एकदम नटी नटी लगेगा, तो बहुत ही अच्छा लगेगा। और इस तरह से एक बिना मोल्ड का हम इस तरह से बना सकते हैं। मैंने एक गोल कर लिया, थोड़ा सा लंबा कर लिया और इसे इस तरह से हथेलियों पर रखकर दबाते हुए modak का शेप दे दिया है। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा लाइनिंग लाइनिंग भी कर सकते हैं। और ये देखिए कितना प्यारा और कितना अच्छा हमारा healthy modak बनकर तैयार है। तो इस ganesh chaturthi आप इस modak को आराम से बहुत ही झटपट बना सकते हैं। अगर टाइम कम हो और आपको modak बनाना है तो आप इस modak को बना सकते हैं, झटपट बनकर तैयार हो जाएगी। और इसे मैंने थोड़ा सा, मेरे पास पॉपी सीड्स थे, मैंने उससे हल्का सा नीचे नीचे इसे थोड़ा सा चिपका दिया है। देखने में कितना अच्छा लग रहा है। तो अगर आपको हमारी आज की ये healthy modak की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप सभी को सबसे पहले मिल सके। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।